जय माँ लक्ष्मी मित्रों मित्रों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मित्रों, आपके लिए कुछ ऐसे ट्रिक लेकर आए हैं जो कि जानना आपके लिए काफ़ी बेहतर रहने वाले हैं। यह दो रुपए का यह चीज़ धनतेरस के दिन आपकी खाली झोली को भर देगा। इसलिए मित्रों, आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और यह कौन सी चीज़ है उसे जानने के लिए अंत तक बने रहें। साथ ही इस तरह के टॉपिक के वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि इस प्रकार का वीडियो आपको रोज़ाना समय पे मिल सके और आप आने वाले दिनों को काफ़ी ज़्यादा बेहतर और काफ़ी खास बना सको। तो मित्रों, दीपावली के दिन कोड़ियों के अनेक उपाय बहुत ही लाभकारी माने जाते हैं। कोड़ियाँ माता लक्ष्मी का प्रतीक हैं। माना जाता है कि इसमें कुछ उपाय कर घर में आर्थिक समृद्धि को लेकर आती हैं। इसलिए यह दो रुपए की कोड़ियाँ आपके जीवन में काफ़ी खुशहाली ला देगी। मित्रों, दीपावली का त्यौहार इस बार 24 अक्टूबर को मनाया जाएगा। दीपावली की शाम को भगवान श्री गणेश, माता लक्ष्मी और भगवान श्री कुबेर की पूजा की जाती है। माना जाता है कि दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी लोगों के घर में विचरण करती करती हैं। माना जाता है कि दीपावली पर किए गए कुछ उपाय बेहद सफल होते हैं। इनमें से कौड़ी के उपाय बहुत ही कारगर माना गया है। कौड़ियों को धनतेरस के दिन माता लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है, इसलिए आप धनतेरस के दिन इसे खरीदकर अपने घर ले आए। दीपावली पर पूजा के दौरान माता लक्ष्मी के सामने पांच पीली कौड़ी और नौ गोमती चक्र रख दें। इससे आपके बाद पूरे जीवन में खुशियां ही खुशियां आने वाली हैं। मित्रों, इसे विधि विधान के साथ माता लक्ष्मी और श्री गणेश जी की पूजा करें। दीपावली के अगले दिन इन्हें कौड़ी को और गोमती चक्र को लाल कपड़े में बांधकर तिजोरी या अलमारी में रख लें। माना जाता है कि ऐसे करने से घर में समृद्धि और खुशहाली आती है। घर में सुख समृद्धि लाने के लिए दीपावली के दिन भगवान श्री कुबेर और माता लक्ष्मी की पूजन में ग्यारह कौड़ियों को रखें। पूजा के बाद इन कौड़ियों को लाल कपड़े में बांधकर मेन गेट पर लटका दें। ऐसे करने से घर में मां लक्ष्मी का वास होता है और धन वृद्धि के योग बनते हैं। यह उपाय कर लेने से आपके यह दो रुपए के काफ़ी ज़्यादा आपको लाभकारी देंगे। ये दो रुपए का यह चीज़ आपके जीवन में खुशियां भर देगा और आपको काफ़ी सफलता की प्राप्ति करवाएगा। मित्रों, आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी, जय श्री गणेश अवश्य कमेंट करें। आपका दिन शुभ और मंगलकारी हो।